हाहां अठारा लाग के बाद अठारा लाग के सर्वेंद आप जी और इसलिए तो मांग तरहें कि जंगन नँए होना चाजिए ये 2011 कि से आपसे 18 आप जो आर्थिक सर्वेक्षन हुआ उसमें 2011 माई अठारा लाग है और उसके साथ से सबकारी योजना बनी हम बहुत सारे राजियों से बहुत आगे हैं लोग अभी भारती जंदा पाठी सासित राजियों से आगे हैं अब जो आठारा लाग के बाद और लोग हैं मैं भेट मुलाकात कारकाम में गया था तो वहां लोग बोले हमको भी मकान चाहिए क्योंकि 2011 में जो ज़्रण गरना हुआ उस समय जो दस बारा साल के रहे होंगे आज जो तेश साल के जवान हो गया इस साधी हो गई उसके बच्चे भी है अब वह अलग परवार बन गया उसको चाहिए अब उसको लाब नहीं मिल दा तो इससे में पूछ रहा हूं इस सर्वे कराने सामत है नहीं कि भारता सरकार तो गंड़ गंड़ नहीं करा रही प्रशान मते हम चित्थी भी लिखे मिलने गया से तब भी हमने कहा है लेकिन अभी तक के भारती जनता पार्टी से मामलें कोई बयान नहीं तो पुंदू ना अन्होंने बयान दिया कि एक सामत है ना अमैं इससामत होना ने अलग है लेकिन पार्टी सब्सक्राइबवा के बयान आना चाहिए उससों स्वे कर आ रहे हैं येंसे उसागत करते उनक्लिमा क्ता कि नेकरते कि जूट कमाल खड़ा करती है एक उधारन में आवास के मामलें दिया तो ये बर्गलाने काम लगातार इनके आदत ही है भारती जन्ता पार्टी के अभी जैसे रहमान सिंग ये आवास के मामलें बुले 16 लाक है मैंने का सा आखड़े दे तू मुझे आविधन मुझे दे तो लेकिन अभी तक भारती जन्ता पार्टी दे नहीं रही है क्योंकि क्लाई खुल जाएगी दूसरे जब 18 लाक है और 8 लाक भारती जन्ता पार्टी सासंकाल में बन गया तो फो 16 लाक कैसे बचे ये तो तीसरी कक्षक बच्चा भी बता देगा 16 में 8 खटा हो तो 8 बचेगा लेकिन अब 11 लाक शुक्रित होगे मदब 3 लाक और शुक्रिती मिली 11 लाक अब 7 लाक के लिए हम लोगे इस बजट में अभी परसों ही जो पंचायत मंतरी के अंदान मांग में 32 करों रुपे रख दिया है तो वो भी पूरा हो जाएगा तो 16 ल प्रा करने का काम इनका है मैंने यह भी कहा और हमने घोष्णक कि है कि एक अप्रेल से सर्वे टीम हमारी जाएगी और उस सर्वे टीम के द्वारा जो लोग पाते ही ग्रही हैं मतले 18 लाग से बाहर और जो लोग होंगे उसको भी क्रम बद तरीके से हम उसको मकान देंगे अब भारती जनता पार्टी पूछ रहा है इसमें सम्मत है क्या बताया भारती जनता पार्टी